हेलो फ्रेंड, मेकअप ग्रेड चैनल में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हम वाटर पंप और थर्मोस्टेट वाल्व के बारे में जाना। इस वीडियो में हम लोग Steering Pump के बारे में जानेंगे। Steering Pump का चाइल्ड पार्ट होता है कि नहीं, Steering Pump का क्या काम होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। ये देखिए आपके सामने ये Steering Pump खुल के आ गया। ये Steering Pump होता है असेंबली। ये Steering Pump पहले गाड़ियों में, मैनुअल गाड़ियों में नहीं लगा रहता था। ये Power steering pump है। अब जो गाड़ियाँ आएंगी सब में लगी रहती हैं। बी एस थ्री से ये सब Power steering pump लग कर आता है। पावर स्टीयरिंग से बहुत सी दिक्कतें पहले होती थी। B S two, B S one में ड्राइवर लोगों का हाथ चढ़ जाता था, इसीलिए Power steering pump का इजाद हुआ। ये जो आप देख रहे हैं ये Power steering pump है। ये power steering pump Z F का है। दो तरह का Power steering pump होते हैं, एक राने एक जेड एफ। तो किसी में राने लगा रहता है, किसी में जेड एफ लगा रहता है। तो ये जेड एफ का Power steering pump है, ये आपके सामने है। और ये जो दिख रहा है आपको, ये Power steering pump ब्रैकेट है, जिसपे ये bracket power steering pump tight रहता है। ये जो ब्रैकेट है आपका power steering pump. Power steering pump का मेन काम होता है स्टीयरिंग को फ्री मूव करना। ये ब्रैकेट है इसका। ये, ये पावर स्टीयरिंग आगे जो दिख रहा है ये पुल्ली है। पुल्ली पे आइए भैया, ये पावर स्टीयरिंग पुल्ली है। ये आपका नट बोल्ट है। ये भी बेल्ट होता है जो पावर स्टीयरिंग पे लगा रहता है। ये, ये आपका पावर स्टीयरिंग ब्रैकेट है, जिसको स्टीयरिंग ब्रैकेट भी बोलते हैं। ये आपका पिन है, ये पिन लगा रहता है। Power steering pump इतने पे सभी में टाइट रहता है। अब आते हैं हम लोग इंजन सब सस्पेंशन में। Engine Support कैसे रहता है, इंजन का सपोर्ट क्या होता है। ये आपको Engine Support जिसे इसको बोलते हैं, सपोर्ट को आम भाषा में मैकेनिक लोग Mounting भी बोलते हैं। ये देखिए, ये उसका कवर है Engine Support का, लोहे के होता है। ये आर एच कवर है, engine support, engine mounting front R H, जिसको आम भाषा में Mounting भी बोलते हैं। ये इंजन Mounting रियर का है, पीछे टाइट रहता है। ये इंजन Mounting एल एच है, जो आगे लगा रहता है। तो ये इंजन Mounting आर एच, ये एल एच और ये पीछे का इंजन Mounting होता है। तो दोस्तों, इंजन Mounting जो इंजन को पकड़ के रखता है कि इंजन आपका जो है वाइब्रेट ना करे, इसीलिए इंजन Mounting लगाया जाता है। इंजन Mounting का काम होता है कि इंजन इसी के ऊपर बैठा रहता है। अगर इंजन हल्का वाइब्रेट होता है तो ये Mounting में एक जो नौ नंबर में आपको प्लेट दिख रहा है उसके नीचे एक रबड़ होता है, रबड़ से वो थोड़ा सा मतलब आपका वाइब्रेट होता है, थोड़ा सा ही वाइब्रेट होता है। जब इंजन स्टार्ट होती है उसी समय ये वाइब्रेट होता है। अगर वाइब्रेट ना हो तो इंजन स्टार्ट ना होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर इसके थ्रू आपका कोई भी कमेंट होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। इंजन का टोटल जो अंदरूनी पार्ट्स है उसके बारे में बता दिया गया आपको। अब आगे वीडियो में क्लच के बारे में बताएंगे। ओके फ्रेंड, जय हिंद।